हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Masale Ka Swad में। आज मैं आप सबके साथ कानपुर की फेमस धनिया वाले आलू चाट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये कानपुर में घर घर में, शादी पार्टी में और ठेले पर कहीं भी आपको खाने को मिल जाएगी। वहाँ इसे बहुत ज़्यादा पसंद से खाया जाता है। बनाना इसे बहुत आसान है, यकीन मानिए दोस्तों, ये इतनी जल्दी बन के तैयार होती है ना, जितनी जल्दी शायद ही कोई और इतनी tasty रेसिपी बन के तैयार होती होगी। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। और धनिया आलू चाट बना रहे हैं तो धनिया और आलू तो मेन इंग्रेडिएंट्स होता है, तो ढेर सारा धनिया लिया है एक बंडल, और दो हरी मिर्च लिया है जो कि काफ़ी तीखी है, और छः सात कलियाँ लहसुन की, आधा इंच अदरक का टुकड़ा। तो अभी हम धनिया को साफ़ कर लेते हैं और साफ़ करने के बाद हम इसे पूरी डंठल नहीं तोड़ेंगे, क्योंकि ये धनिया की जो डंठल होती है उसमें बहुत सारा taste होता है, विटामिन्स होते हैं, तो उसे हम सारे को फेंकेंगे नहीं, हम डंठल के साथ ही इसे पीसेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं धनिया को हमने साफ़ कर लिया है। अब इसे धो लेते हैं अच्छे से, ताकि जो भी धूल मिट्टी लगी होती है धनिया के ऊपर वो साफ़ हो जाए। तो चलिए अब इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक जार लिया है, उसमें धुले हुए धनिया को तोड़ करके डाल देंगे और साथ ही आधा इंच अदरक डाल रही हूँ। ज़्यादा अदरक डालेंगे तो फिर धनिया का फ्लेवर कम हो जाएगा और अदरक का फ्लेवर ज़्यादा हो जाएगा, तो इसीलिए धनिया की रेसिपी है तो धनिया का फ्लेवर ज़्यादा आना चाहिए। तो हमने दो हरी मिर्च और सात आठ लहसुन की कलियाँ डाली है। अगर आपकी हरी मिर्च कम तीखी है तो आप थोड़े ज़्यादा मात्रा में मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब डालेंगे चटनी में स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको खट्टा पसंद है तो यहाँ पर साथ में ही नींबू का रस भी डाल लें, क्योंकि मेरे घर वालों को खट्टा कम पसंद है तो मैं यहाँ पर नींबू का रस स्किप कर रही हूँ। और थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे पीस लेंगे। और सॉरी दोस्तों, यहाँ पर मैं जीरा डालना भूल गई थी। चटनी में आप चौथाई चम्मच साबुत जीरा डाल करके भी पीस लीजिएगा। यहाँ आपने देखा हरी हरी चटनी पीस के तैयार हो गई है। तो चलिए अब आलू को पीसेस में काट लेते हैं। अगर आपके पास आलू एकदम छोटे छोटे वाले आलू हैं, जैसे कि बेबी पोटैटो, तो आप उसे सिर्फ दो भाग में करें और उससे हल्के बड़े हैं तो आप चार भाग में करें। और जैसा कि हमने लिया है मीडियम साइज़ के, तो उसके लिए आप यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों, मैंने यहाँ इसे दस से बारह पीसेस में काटा है।
दोस्तों, आलू को हाथों से तोड़ करके मत लीजिएगा, इसे चक्कू से ही काट करके लीजिएगा अगर धनिया आलू चाट बनाना चाहते हैं तो। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है आलूओं को फ्राई करना। तो एक कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों का तेल हमने गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें डाला है जीरे का तड़का, हींग। तड़का चटकने के बाद हम इसमें आलूओं को डाल देंगे और हल्का सा फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, वैसे तो इसकी चाट बिना फ्राई किए हुए भी बनती है, पर अगर हम फ्राई करके इस तरीके से बनाएंगे तो चाट और भी ज़्यादा tasty लगती है। दोस्तों, मैं चटनी में जीरा पीसना भूल गई थी, लेकिन यहाँ पर तड़के में मैंने जीरा का फ़ोरन डाला है ना, साबुत जीरा का, इससे फ्लेवर इतना अच्छा आता है ना, जैसे बहुत ही एक अलग तरह का मज़ेदार फ्लेवर आता है। आलूओं को हमें बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, दो से तीन मिनट फ्राई कर लिया है। तो अब इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे और गर्मा-गर्म आलूओं से ही हम चाट बनाएंगे। तो सबसे पहले इन आलूओं में मैं डाल रही हूँ काला नमक स्वाद अनुसार। चटनी में स्वाद अनुसार नमक मैंने पहले डाला हुआ है दोस्तों, तो यहाँ आलूओं के स्वाद अनुसार मैं नमक डाल रही हूँ। उसके बाद जाएगा इसमें Bhuna Jeera Powder या फिर गरम मसाला पाउडर, आपके पास दोनों में से कोई भी है तो आप डाल सकते हैं। इससे taste बहुत ही अच्छा आता है। चाट में Bhuna Jeera Powder का तो taste बहुत अच्छा आता है दोस्तों। और Bhuna Jeera Powder जो मसाला है उसकी रेसिपी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी, तो आप लोग वहां से जा कर के देख लीजिएगा। और फिर जो मैंने धनिया की चटनी बना करके तैयार की थी उसको थोड़ा-थोड़ा डाल करके आलूओं में मिक्स करते जाएंगे। जैसा कि dhaniya aloo chaat है दोस्तों, तो ये हरा भरा दिखने में भी लगती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा tasty, चटपटी, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप लोग भी ऐसे बनाइए, खाइए और कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस से भर दीजिए दोस्तों। पहले आप बना के देखिए दोस्तों, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो फटाफट से वीडियो को लाइक शेयर खूब कर दीजिएगा, ताकि ये चटपटी सी रेसिपी बहुत सारे लोगों के पास जाए और बहुत सारे इसका मज़ा लें, इस मज़ेदार रेसिपी का लुत्फ़ उठाएं। और अगर चैनल पर नए हैं तो इस तरह की मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, इससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। और हाँ दोस्तों, मेरे चैनल पर इसी तरीके की चाट की और भी रेसिपीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा आप लोगों ने पसंद किया था और अभी भी करते आ रहे हैं। तो चाट की बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई है हमने, तो आप वो सब रेसिपीज़ भी जा कर के ज़रूर देखें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगी। तो यहाँ पर हमने धनिया वाले आलू चाट को कुछ इस तरीके से सर्व किया है। और अगर आपको खट्टा पसंद है तो यहाँ पर भी थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं। हमें नहीं पसंद है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। यकीन मानिए दोस्तों, ये इतनी tasty चटपटी बनके तैयार हुई है, बस मज़ा ही आ गया खाकर।